तो गाइस जो हमारी नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। तो ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को समझाने के लिए हमने आपको जो है सबसे पहले ही सारी चीजें बना लिया है। बनाने का कारण यह है प्यारे बच्चों कि आपको यहां से अगर हमने बनाया है तो आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं समझा सकता हूं प्यारे बच्चों। लाइन टू लाइन हर एक चीज क्लियर करके जाएंगे, ध्यान से देखना। यहां पर क्या होता है कि सबसे पहले हम समझेंगे कि आखिर लाइमन श्रेणी किसे कहते हैं, बामर श्रेणी किसे कहते हैं, पाश्चन श्रेणी किसे कहते हैं, ब्रैकेट श्रेणी किसे कहते हैं और फुंड श्रेणी किसे कहते हैं। और यहां से पूछे जाने वाले प्रश्न कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं प्यारे बच्चों, वो भी हम चर्चा करेंगे, आपको उस प्रश्नों को भी बताएंगे अंत में। ध्यान से देखिएगा। हमने क्या कहा कि अगर मुझे लाइमन श्रेणी समझना है तो क्या होता है लाइमन श्रेणी। अभी हमने सारी चीजें समझ के आया है कि जब इलेक्ट्रॉन, जब किसी भी इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा देते हैं, मूल अवस्था में, मूल अवस्था में रहने वाले इलेक्ट्रॉन को जब हम बाहर से क्या करते हैं, ऊर्जा देते हैं, तो ये ऊर्जा को ग्रहण करके किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर पे क्या कर सकता है, छलांग लगा सकता है, किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर पे कूद लगा सकता है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? इतनी बात बोहर ने बताया। परंतु वहां ज्यादा देर तक रहता नहीं और ज्यादा देर न रहने के कारण ये पुनः अपनी मूल अवस्था में आता है। मूल अवस्था में लौटते वक्त, मूल अवस्था में लौटते वक्त ये विकिरण उत्सर्जित करता है। वो विकिरण जो उत्सर्जित करता है प्यारे बच्चों, उनकी एक श्रृंखला बन जाती है, उनकी एक लिस्ट, उनकी एक श्रृंखला तैयार हो जाती है प्यारे बच्चों, उन्हें हम क्या कहते हैं, श्रेणी कहते हैं। आइए हम ध्यान से देखते हैं कि यहां पर सबसे पहला क्या होता है। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, जब कोई भी जो इलेक्ट्रॉन होता है वो किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, चाहे दूसरे से, चाहे तीसरे से, चाहे चौथे से, चाहे पांचवें से, चाहे छठवें से, चाहे अनंत से, मतलब कहने का मतलब है कि जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले कक्षा में यानी निम्नतम अवस्था यानी मूल अवस्था में कूद लगाता है, मूल अवस्था में कूदता है, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती हैं वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती हैं, लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। क्या इस बात से आप सहमत हैं? एक बार मैं फिर से बता रहा हूं, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, यानी कहने का मतलब है चाहे सातवां हो, चाहे छठवां हो, चाहे पांचवां हो, चाहे चौथा हो, चाहे तीसरा हो, चाहे दूसरा, ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, हमने क्या बताया कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी एक इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर, मतलब चाहे हमारा अनंत हो चाहे सातवां हो, देखिए यहां अनंत से भी कूदा है, सातवें से भी कूदा है, छठवें से भी, पांचवें से, चौथे से, तीसरे से, दूसरे, मतलब कहने का मतलब है यार कि इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से अगर कूद रहा है, अगर वो पहले कक्षा में कूदता है तो पहले कक्षा में कूदने पर जो भी विकिरण उत्सर्जित होती है वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या इतनी बात आप समझे? अब ध्यान से समझना, जो लाइमन श्रेणी होती है वो लाइमन श्रेणी की जो तरह विकिरण होते हैं, इनकी जो विकिरणें होती हैं प्यारे बच्चों, वो पराबैंगनी भाग में आता है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में पराबैंगनी भाग के अंतर्गत आता है, पराबैंगनी भागों में आता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? तो आइए प्यारे बच्चों, हम इसके लिए ये तरंग दैर्घ्य यानी जो तरंग दैर्घ्य है उसका व्यंजक निकालेंगे। जो ये विकिरणें उत्सर्जित हुई हैं, विकिरणों का क्या निकालेंगे? तरंग दैर्घ्य निकालेंगे। तो लाइमन श्रेणी के लिए सबसे पहले आप बताओ प्यारे बच्चों, लाइमन श्रेणी आपका क्लियर हुआ? लाइमन श्रेणी क्या कहता है कि जब कोई भी हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले ऊंचे पहले ऊर्जा स्तर में कूदता है, पहले ऊर्जा स्तर में छलांग लगाता है, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती हैं, जो किरणें उत्सर्जित होती हैं, वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। कोई भी इलेक्ट्रॉन या कोई इलेक्ट्रॉन किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले ऊर्जा स्तर में पहले ऊर्जा स्तर में संक्रमण करता है, मतलब कूदता है, छलांग लगाता है, संक्रमण करता है, तो उत्सर्जित होने वाली विकिरणें तो उत्सर्जित होने वाली विकिरणें होने वाली विकिरण या विकिरणें लाइमन श्रेणी कहलाती हैं या लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। उत्सर्जित होने वाली विकिरणें लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है, लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है। ठीक, चलिए अब हमने ये आपको बता ही दिया है प्यारे बच्चों कि जो ये पर ये किस भाग में आती है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के पराबैंगनी भाग में आती है। अब इसके लिए हम जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक लिखते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना, केवल आपको इसी फार्मूले से इसका हम लाइमन श्रेणी का जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक है बिल्कुल हम उसको ज्ञात कर लेंगे, ध्यान से देखना। जो ये N1 होता है, ये N1 क्या होता है प्यारे बच्चों, N1 होता है कि जिसमें इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है वो आपका N1 होता है। और N2 होता है जिस कक्षा से इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, यानी जिसमें कूदोगे वो N1 होगा और जहां से कूदोगे वो N2 होगा। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, बस ये ध्यान से, ये जो N1 है मैं यहां लिख दे रहा हूं प्यारे बच्चों, जो N1 है ना, ये N1 क्या बताता है कि जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूदता है, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, कूद रहा है, वो क्या है, कूद रहा है, वो N1 होता है। वो क्या होता है, N1, यानी N1 जो होगा वो क्या होगा प्यारे बच्चों, देखिए यहाँ थोड़ा सा N1 फिर से मैं बना दे रहा हूं, जैसे कि आपको एकदम डाउट जरा सा भी ना हो, ये N1 हो गया। और N2 क्या होता है, N2 वो कक्षा होती है प्यारे बच्चों कि जिस कक्षा से इलेक्ट्रॉन छलांग लगाता है, बस इस बात को ध्यान देना। तो यहां देखो N1 के स्थान पे तो आपका पहली कक्षा है ना यार, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में कूदे हैं, किस कक्षा में कूदे हैं भैया, पहले कक्षा में कूदे हैं ना, और कहां से कूद रहे हैं, इनफाइनाइट सात छह पांच चार दो, दो से, मतलब शुरुआत कहां से हुआ, दो से, दो से कूदना स्टार्ट हुए हैं, यानी N2 के स्थान पे हम क्या रख सकते हैं प्यारे बच्चों, दो तीन चार पांच छह सात डॉट डॉट डॉट। अब एक क्यों नहीं रखेंगे, अरे यार एक में हो ही हो, एक में से कहां से कूदोगे, एक में से कैसे कूदोगे भाई, कूदना है तो किसी ऊंचाई स्थल से कूदोगे ना। तो चलो अब लगाएंगे फार्मूला। चलो इसके लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक क्या हो जाएगा, एक बटे लैम्डा इक्वल टू ना, अब वहां आर आपका रिडबर्ग नियतांक है, फिर उसके बाद एक बटे कितना है एन वन स्क्वायर, ठीक, चलिए एक बटे एन वन, एन वन के स्थान पे क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, एक आ जाएगा, एक बटे एक का स्क्वायर हो जाएगा माइनस, ठीक, एक बटे एन टू का स्क्वायर, किसका स्क्वायर, एन टू। अब यहीं पर एन टू की वैल्यू रखना है, एन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी प्यारे बच्चों, जहां जो एन टू है वो क्या होगा भाई, दूसरे से कूदे हो तीसरे से कूदे हो तो दो, फिर तीन भी कूदे हो, चार भी कूदे, पांच भी कूदे, छह भी कूदे, सात भी कूदे, डॉट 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 अंत तक, ठीक। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका जो ये लाइमन श्रेणी के लिए व्यंजक था वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आने वाली विकिरणों का जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक होता है वो आपके सामने है प्यारे बच्चों। अब आप यहां से इस पे आधारित जो आपका सवाल है वो आप लगा सकते हैं प्यारे बच्चों इस फॉर्मूले की मदद से। अब हम किसकी चर्चा करेंगे भाई, अब हम चर्चा करेंगे बामर श्रेणी की। किसकी चर्चा करेंगे, बामर श्रेणी की। कौन सी श्रेणी है प्यारे बच्चों, अब हमारी नेक्स्ट टॉपिक है।
तो प्यारे बच्चों अब बामर श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखना। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्षा से, किसी भी कक्षा से अगर दूसरे कक्षा में कूदता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं, जो उत्सर्जित विकिरण होती हैं, वो किस श्रेणी में आती है प्यारे बच्चों? बामर श्रेणी में आती है। क्या मैं बात जो बता रहा हूं समझ में आ रहा है प्यारे बच्चों? एक बार फिर से, जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर, चाहे सातवां हो, चाहे छठवां हो, चाहे पांचवां हो, चाहे चौथा हो, मतलब कहने का मतलब है कि जब इलेक्ट्रॉन भैया किसी भी ऊंचे स्थान से कूदेंगे और दूसरे स्थान पर कूद कर आएंगे, मतलब दूसरे कक्षा में आके कूदेंगे, तो वो कौन सी श्रेणी कहलाती है? बामर श्रेणी कहलाती है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? एक बात ध्यान से और समझ लेना कि जो बामर श्रेणी होती है वो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के दृश्य भाग में आती है। किस भाग में आती है प्यारे बच्चों? दृश्य भाग, याद रखना। अभी ये आपके लास्ट में मैं बताऊंगा कि प्यारे बच्चों आपके प्रश्न कैसे पूछते हैं एग्जाम में, यहां से तब आपको याद आएगा कि मैं जो सारी चीजें बता रहा हूं एग्जाम में आएगा नहीं आएगा। आएगा, बिल्कुल आएगा प्यारे बच्चों। पूरा ये यहां से यहां तक स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने के लिए भी पूछ सकता है, आपके बहुविकल्पी में भी एक एक नंबर का प्रश्न बन सकता है प्यारे बच्चों। और ये आपकी टॉपिक केमिस्ट्री में भी है, ये केमिस्ट्री में भी है, तो अच्छे से क्लियर कर लो अच्छे तरीके से प्यारे बच्चों। तो मैं एक बार बामर श्रेणी की परिभाषा फिर से बोल रहा हूं, जिनको लिखना हो लिख सकते हैं प्यारे बच्चों। जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में, दूसरे कक्षा में संक्रमण करता है, मतलब दूसरे कक्षा में छलांग लगाता है, तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो कौन सी श्रेणी में आती हैं? बामर श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। प्यारे बच्चों आप ऐसे ही डिफिनीशन लिखना है, केवल कहां क्या क्या बदलना जाने हैं। जहां पर आपने यहां लिखा होगा पहले ऊर्जा स्तर में, वहीं पर अब क्या कर देंगे, दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण कर जाएगा। किस, कौन से ऊर्जा स्तर में? दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण करेगा, तो कौन सा कौन सा श्रेणी आया जाएगा? बामर श्रेणी। बामर श्रेणी किस भाग में आता है? दृश्य भाग में आता है प्यारे बच्चों। तो आइए बामर श्रेणी के लिए व्यंजक प्राप्त करते हैं। अब ध्यान से देखना, हम उसी फार्मूले का मदद लेंगे। बामर श्रेणी के में उत्सर्जित होने वाले विकिरण का जो तरंगदैर्घ्य होगा वन बटे लैम्डा होगा बराबर, ठीक, आर रिडबर्ग नियतांक है। इस बार यहां एन वन, इस बार एन वन का मान क्या रखोगे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना। इस बार आप सारे कक्षा से कूदने वाले इलेक्ट्रॉन किसमें कूदे हैं? दो में। मैंने बोला था ना कि एन वन का मान वही रखेंगे जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। तो बामर श्रेणी में इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में कूदता है? दूसरे कक्षा में कूदता है, तो एन वन का मान दो हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो यहाँ एक बटे क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर माइनस अब दूसरे में कूदना है तो दूसरे से कूदोगे नहीं, तीसरे से कूदोगे, चौथे से कूदोगे, तो भैया एक बटे यहाँ क्या हो जाएगा, एन टू का स्क्वायर। ध्यान से देखना, अब एन टू का मान क्या होगा, एन टू का मान होगा तीन, चार होगा, फिर पांच होगा, फिर छह होगा, डॉट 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 यहां तक। क्या आप इतनी बात समझे? यानी ये आपकी बामर श्रेणी के लिए क्या है, बामर श्रेणी के लिए जो तरंग दैर्ध्य का व्यंजक है वो ये है प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि जब भी आप किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से कूदोगे, दूसरे पे कूदोगे, तो जो विकिरण प्राप्त होती है वो बामर श्रेणी के अंतर्गत आती है। बामर श्रेणी किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? बामर श्रेणी जो होता है, बामर श्रेणी जो होता है प्यारे बच्चों वो दृश्य भाग में आता है। किस भाग में आता है? दृश्य भाग में आता है। ठीक, चलिए तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बात करेंगे अब पाश्चन श्रेणी का प्यारे बच्चों। चलिए ध्यान से देखते हैं अब पाश्चन श्रेणी क्या होता है। भाई पाश्चन श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखिएगा कि जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे कक्षा से किस कक्षा में कूदता है प्यारे बच्चों, तीसरे कक्षा में कूदता है। जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, कोई भी ऊंचा ऊर्जा स्तर हो, और अगर वो तीसरे में कूद रहा है तो भैया तीसरे में कूदने वाले जो कूदने पर जो विकिरण उत्सर्जित होगी वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती है प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या आप इतनी बात समझ पाए? यानी हम एक बार आपसे फिर से बोल रहे हैं कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन ऊंचे कक्षा से, चाहे ऊंचा कक्षा चाहे जो भी हो, तीन से ज्यादा होना चाहिए, चौथा, पांचवां, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, चाहे जो भी कक्षा हो, परंतु अगर कूद के आप तीसरे पे आ रहे हो तो जो विकिरण उत्सर्जित होती है वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती है प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या आपकी इतनी बात क्लियर हो गई? तो अब हम पाश्चन श्रेणी के लिए तरंग दैर्ध्य का व्यंजक लिखेंगे। एक बात और, पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? पाश्चन श्रेणी जो होती है वो अवरक्त भाग में आता है। किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? अवरक्त भाग में। पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है? अवरक्त भाग में आता है। तो चलिए पाश्चन श्रेणी के लिए हम क्या लिख लेते हैं, व्यंजक लिखते हैं। यहां ध्यान से देखिए, अब ये आपकी पहली श्रेणी थी लाइमन श्रेणी, ये आपकी दूसरी बामर श्रेणी, और तीसरी कौन सी आ गई प्यारे बच्चों, पाश्चन। अब पाश्चन श्रेणी के लिए हम जो तरंग दैर्घ्य यानी पाश्चन श्रेणी में जो विकिरणें आएंगी उनके तरंग दैर्घ्य का व्यंजक लिखेंगे। क्या व्यंजक होगा प्यारे बच्चों, एक बटे लैम्डा बराबर आर, यहां तक तो लिख लिए। अब एन वन का मान वही होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। किस कक्षा में कूद रहा है, तीन में, तो एन वन का मान यहाँ तीन हो जाएगा, एक बटे तीन का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, एक बटे एन टू का स्क्वायर। अब यहाँ एन टू का मान कितना होगा, यहाँ जो एन टू का मान होगा वो क्या होगा प्यारे बच्चों, एन टू का मान होगा तीन से ज्यादा, क्योंकि भाई तीसरे में कूद रहे हो तो तीसरे में से तो कूदोगे नहीं, चौथे से कूदोगे, पांचवें से कूदोगे, तो ये तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, ये डॉट डॉट आगे इनफाइनाइट तक। ठीक, ये रही आपकी पाश्चन श्रेणी। कौन सी रही प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी। पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में। किस भाग में आता है प्यारे बच्चों, अवरक्त भाग में। अब हम बात करेंगे चौथे श्रेणी की। चौथा श्रेणी क्या है प्यारे बच्चों आपकी, ब्रैकेट श्रेणी। कौन सी श्रेणी है, ब्रैकेट श्रेणी। चलिए ब्रैकेट श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखना। अब ब्रैकेट श्रेणी ये होता है, क्या ब्रैकेट श्रेणी क्या होता है प्यारे बच्चों, कि जब, जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, कौन से ऊर्जा स्तर में कूदता है भैया, चौथे ऊर्जा स्तर में। कौन से ऊर्जा स्तर में कूदता है, चौथे। यानी जब इलेक्ट्रॉन आपका, आपका इलेक्ट्रॉन नहीं, हाइड्रोजन परमाणु का, किसी भी परमाणु का इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऊंचे ऊर्जा स्तर से, मतलब कहने का मतलब है पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें, मतलब कोई भी ऊर्जा स्तर हो, चार से बड़ा होना चाहिए, चार से ऊंचा होना चाहिए, बस। किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से अगर आप किसमें कूदोगे भैया, चौथे में कूदोगे, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती है ना वो ब्रैकेट श्रेणी के अंतर्गत आती है। अब ब्रैकेट श्रेणी विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस भाग में आता है, एग्जाम में पूछ लिया, एक नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न बना प्यारे बच्चों कि विद्युत, बताओ ब्रैकेट श्रेणी में प्राप्त विकिरण किस स्पेक्ट्रम में आता है या किस भाग में आता है, तो प्यारा सा जवाब लिखिएगा, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के अवरक्त भाग में ब्रैकेट श्रेणी आती है। खत्म सवाल। ऐसे एग्जाम में आपसे पूछते हैं प्यारे बच्चों। तो भैया ब्रैकेट श्रेणी, चलो ब्रैकेट श्रेणी के लिए एक बार परिभाषा फिर से बोलते हैं। जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से चौथे ऊर्जा स्तर में संक्रमण करता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो किसमें आती है प्यारे बच्चों, वो ब्रैकेट श्रेणी के अंतर्गत आती है। ठीक, अब हम ब्रैकेट श्रेणी के लिए तरंग दैर्घ्य का क्या कर लेते हैं, व्यंजक लिख लेते हैं प्यारे बच्चों। चलिए एक बटे लैम्डा इक्वल टू आर, ध्यान से देखिएगा। अब यहां पर एन वन का मान क्या होता है प्यारे बच्चों, एन वन का मान वो होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। किस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है भैया, चौथे में। यहां हो जाएगा एक बटे चार का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर, जहां एन टू का मान क्या होगा, जहां एन टू बराबर पांच छ सात आठ, ये डॉट डॉट। तो प्यारे बच्चों ये रहा ब्रैकेट श्रेणी में प्राप्त जो विकिरण होती है उनके लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक। अब आपके पास एक श्रेणी और बची है जिसे हम कहते हैं फुंड श्रेणी। कौन सी श्रेणी कहते हैं प्यारे बच्चों, फुंड श्रेणी। तो आइए हम समझ लेते हैं फुंड श्रेणी। तो पांचवी श्रेणी की बात हम यहां पर कर लें, यहां पर थोड़ी सी यहां पर स्पेस और बचा है। फुंड श्रेणी किसकी बात करते हैं प्यारे बच्चों, फुंड श्रेणी।
ध्यान से देखिएगा, फुंड श्रेणी क्या कहता है। फुंड श्रेणी क्या होती है कि भैया जब हाइड्रोजन परमाणु का, हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन ऊंचे ऊर्जा स्तर से किस ऊर्जा स्तर में कूदता है भैया, पांचवें। किस ऊर्जा स्तर में कूदता है, पांचवें। तो भैया जब पांचवें ऊर्जा स्तर में कूदता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो फुंड श्रेणी के अंतर्गत आती है। यानी कहने का मतलब है कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से कहां पे कूदता है भैया, पांचवें ऊर्जा स्तर में कूदेगा, तो जो विकिरणें उत्सर्जित होंगी वो फुंड श्रेणी के अंतर्गत आती है। अब हम फुंड श्रेणी के लिए व्यंजक प्राप्त करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एन वन होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूदता है, किस कक्षा में कूद रहा है, पांच, तो यहां पर पांच हो जाएगा। तो एक बटे लैम्डा बराबर आर, यहां हो जाएगा एक बटे पांच का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। ध्यान से देखिए, जहां जो एन टू है वो छह होगा, सात होगा, आठ होगा, फिर डॉट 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 इनफाइनाइट हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो ये रहा फुंड श्रेणी के लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक। फुंड श्रेणी भी किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में आता है। तो याद करने का तरीका, फुंड ब्रैकेट और पाश्चन किस किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में, ऊपर की तीनों श्रेणियां, और जो पहला होता है वो आपका पराबैंगनी भाग में, और बामर जो होते हैं वो दृश्य भाग में आता है प्यारे बच्चों। और प्रत्येक कक्षा की मैंने ऊर्जा लिखा है, दूसरे कक्षा की ऊर्जा माइनस तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, तीसरे कक्षा की ऊर्जा माइनस एक दशमलव पांच एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, चौथे की जीरो दशमलव आठ पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है प्यारे बच्चों। और ध्यान से देखना, हमारी जो उत्तेजित अवस्था को क्या होता है कि दूसरे कक्षा से लेकर अनंत तक की कक्षाएं, दूसरे कक्षा से लेकर अनंत तक की कक्षाएं किस अवस्था में आती हैं, उत्तेजित अवस्था में आती हैं। यानी इलेक्ट्रॉन जब भी अपनी मूल वाली कक्षा को छोड़कर दूसरे में हो, तीसरे में हो, चौथे में हो, मतलब मूल कक्षा को छोड़कर चाहे जिस कक्षा में होगा तो हमेशा वो उत्तेजित अवस्था कहलाता है। प्यारे बच्चों, इस प्रकार आपकी जो है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पूर्ण रूप से क्या होता है, कंप्लीट होता है। I hope कि आपको आज की क्लास जरूर समझ में आई होगी प्यारे बच्चों। उम्मीद करता हूं कि कहीं भी किसी भी प्रकार की समस्याएं नहीं रह गई होंगी पूरे टॉपिक में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और ये चैप्टर भी आपका शायद प्यारे बच्चों समाप्त हो गया है, अब केवल आपका नाभिक से रिलेटेड रह गया है। नाभिक पढ़कर जल्दी जल्दी से हम लोग आ जाएंगे ट्रांजिस्टर पर। ट्रांजिस्टर पढ़ने के बाद आपका ये पूरी Physics कंप्लीट कर देंगे। जैसे ही प्यारे बच्चों पूरी Physics कंप्लीट होगी तो आप लोगों का जब तक एग्जाम नहीं हुआ रहेगा तब तक मैं आपको एक एक सेट, एक एक सेट, दो दो दिन, दो दो दिनों में करके एक एक सेट मैं आपको उपलब्ध कराता जाऊंगा प्यारे बच्चों। तो वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।